नमस्कार, स्वागत है आप सभी का फिर से आज के इस नए यूज़फुल वीडियो में। तो आज हम फिर से आपको पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई अपडेट के बारे में जानकारी देने वाले हैं। जैसा कि फिर से पोषण ट्रैकर ऐप में 12.1 का एक नया वर्जन आया हुआ है, जिसमें क्या कुछ नया बदलाव किया गया है, क्या कुछ इसमें जोड़ा गया है, इसके बारे में आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी देने वाला हूँ। जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि 12.0 के अपडेट में जो नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन करना था तो वो नए रजिस्ट्रेशन तो हो ही रहा है, लेकिन वहाँ पे जो उनका नाम है वो नहीं दिखा रहा था। तो आज हम लोग जानेंगे कि जो लाभार्थियों का नाम है वो दिखाने लगा है या नहीं दिखाने लगा है। साथ ही आप सभी को बैंक अकाउंट डालने में भी काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रही थी, जैसे कि ट्वेल्व डिजिट से ज़्यादा का बैंक अकाउंट नंबर वहाँ पर ऐड नहीं हो रहा था। तो आज इसी के बारे में हम लोग स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। तो वीडियो आज की ये काफ़ी यूज़फुल होने वाली है, वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करना होगा। प्ले स्टोर आप जैसे ही ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पे पोषण ट्रैकर लिख के सर्च करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप का जो अपडेट है वो यहाँ पे आ चुका है। हालांकि यहाँ पे कुछ शो नहीं कर रहा है कि इसमें क्या-क्या अपडेट आए हुए हैं। तो चलिए हम इसको अपडेट कर लेते हैं। और यहाँ पे एरो पे क्लिक करके आप देखेंगे तो यहाँ पे 12.1 का वर्जन दिखा रहा है। तो चलिए हम पहले इसको अपडेट कर लेते हैं। तो आपको क्या करना है, इस अपडेट वाले पे क्लिक कर देना है। ये कुछ एमबी का अपडेट है, वो फास्ट में आपका हो जाएगा। तो फाइनली हमारा जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो अपडेट हो चुका है। आप लोग भी जाके प्ले स्टोर से पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद यहाँ पे हम सिंपली ओपन करेंगे। तो देखिए, जैसे ही आप लोग अपडेट करके ओपन करेंगे तो यहाँ पे हम आपको पहले बेनिफिशरी वाली कैटेगरीज के बारे में बताते हैं। जैसे कि बेनिफिशरी वाली कैटेगरीज में, जैसे हम लोग पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि किसी भी लाभार्थी को अगर हम लोग नया रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं किसी भी कैटेगरी में, तो वहाँ पे रजिस्ट्रेशन तो सक्सेसफुली दिखा रहा है, लेकिन वहाँ पे किसी भी नए लाभार्थी का नाम नहीं दिखा पा रहा है। तो ऐसी कंडीशन में आपको घबराना नहीं है, आप सभी को एक दिन का वेट कर लेना है। एक दिन जैसे ही वेट करेंगे तो जो नए लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन आप लोग किए हैं उसका नाम यहाँ पे दिखाने लगेगा। चलिए हम आपको यहाँ पे 0 से 6 मंथ वाले बच्चे की कैटेगरी ओपन करके दिखा देते हैं। देखिए, हमने अभिमन्यु कुमार और यहाँ पे आ, रूबी कुमारी, दो नाम हमने पिछले वीडियो में ऐड करके आपको दिखाया था, तो उस समय वहाँ पे नहीं आया था, लेकिन एक दिन के बाद यहाँ पे दिखाने लगा है। तो ऐसी प्रॉब्लम आप लोगों के साथ हो रही है तो आप लोगों को घबराना नहीं है, आप लोगों को वेट कर लेना है। वेट कीजिएगा तो आपका जो नए लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे दिखाने लगेगा। अब जैसे कि जो नया अपडेट आया हुआ है, यहाँ पे नए लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन करेंगे तो यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन यहाँ पे सक्सेसफुली ऐड दिखा देगा।
चलिए अब हम बात करते हैं होम विजिट वाले शेड्यूल में। जैसे कि होम विजिट शेड्यूल को ओपन करेंगे, यहाँ पे सबमिट करने के बाद जो लाभार्थी का नाम है वो नहीं हट रहा था, तो आज के अपडेट में देखते हैं कि वो हट रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे हम सिंपली आज का डेट डालेंगे, डेट डालने के बाद सबमिट करेंगे। यहाँ पे सक्सेसफुली सबमिट हो गया है, बट यहाँ पे देख सकते यानी कि देख सकते हैं कि फिर से वो लाभार्थी यहाँ पे आ चुका है। तो ये किस प्रकार का अपडेट किया जा रहा है हमें तो कुछ नहीं समझ में आ रहा है। ये 12.1 का अपडेट एकदम ही आ, कोई काम का नहीं है, सिर्फ ऐसे ही जो माइनर बग फिक्सेस है उसको किया जा रहा है, लेकिन यहाँ पे वो प्रॉब्लम फिक्स नहीं हो पा रही है। चलिए अब हम आपको बता देते हैं कि जो थ्री डॉट पे क्लिक करके सेविका का प्रोफाइल अपडेट है उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बैंक अकाउंट डिटेल्स के बारे में हम आपको बताएंगे। बैंक अकाउंट डिटेल्स को आप लोग जैसे ही ओपन करेंगे तो बहनों का कमेंट आ रहा है कि जो अकाउंट नंबर है वो दस अंकों से ज़्यादा नहीं ले रहा था। तो यहाँ पे आप लोग को बता दें कि तेरह अंकों तक का जो बैंक अकाउंट नंबर है उसको यहाँ पे डाल सकते हैं। दस से ज़्यादा जितने भी अकाउंट नंबर है वो यहाँ पे डाल सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ तेरह अंकों तक ही यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर ले रहा है। तो आप लोग यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट डाल के सबमिट कर सकते हैं। और जैसे कि रही बात जो आईएफएससी कोड है, तो यहाँ भी कई anganwadi बहनों को प्रॉब्लम आ रही है कि आईएफएससी कोड डालने के बाद यहाँ पे सर्च कर रहे हैं तो उनका बैंक का नेम यहाँ पे नहीं दिखा रहा है। तो यहाँ पे किसी किसी बैंक में ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, बाकी सभी बैंकों का यहाँ पे आईएफएससी कोड डालने के बाद यहाँ पे बैंक का नेम दिखा दे रहा है। चलिए हम यहाँ पे एक आईएफएससी कोड डाल के आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने आईएफएससी कोड डाल दिया है। डालने के बाद यहाँ पे सर्च करेंगे। आप जैसे ही सर्च वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जिस बैंक का यहाँ पे आईएफएससी कोड डालेंगे वो यहाँ पे आ, नाम आपका यहाँ पे दिखा देगा। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि 12.1 का जो अपडेट आया है वो उतना खास नहीं है, इसमें कोई नया चेंजिंग नहीं किया गया है। बस यहाँ पे जो माइनर बग फिक्स है उसको यहाँ पे ठीक किया जा रहा है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को और भी anganwadi बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। आप लोगों का जो भी कमेंट हो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।